जन्तर मंतर जिसे यंत्र और मंत्र का घर कहते हैं इसकी अस्थापना 1724 इस्पी में जैपुर के महराजा स्वाई जैसिंग ने किया था जहां पे बहुत सारे यंत्रों को बनाये गया है तो आज मैं आप सभी को यहां घुमाने वाला हूँ बहुत सारे यंत्रों के जो पुराने जवाने की यंत्र थे उनके बारें बताये गया है तो पहले जवाने के लोग इसी तरीके से टाइम और डेट देखते थे जैसे के आप लोग पीछे देख सकते हैं बहुत सारे यंत्रों को बनाये गया है चलिए आप सभी कोईके करके दिखाते हैं तो यहां पे मिश्री यंत्र के बारें बताये गया है और उसका नक्सा भी दिया गया है उसका चित्र भी बनाये गया है आप लोग इसके बारें में पढ़ सकते हैं इसमें बताया गया है कि लोग पहले के जबाने में टाइम कैसे देखते थे, ग्रहों की दीन दसा कैसे देखते थे, तो यहाँ पे एक यंत्र बनाया गया, आप लोग देख सकते हैं, यह है घड़ी, पहले के जबाने में यह टाइम बताया करता था, देखिए लोग यहाँ प तो यहां पे बहुत सारी यंत्रों को दिखाए गया है आप लोग देख सकते हैं और यहां पे बोर्ड बे भी लगाए गया है कि कौन सा यंत्र किस तरह काम करता है लेकिन लोग आते हैं और यहां कहते हैं कि यह जंतर मंतर यह भूल भूले हिया है इसमें पता नहीं चलता है जंतर कहा है और मंतर कहा है तो आप लोग आकर बोर्ट पर पढ़ ए उसे समझें यहां पर राम यंत्र के बारे में बताया है जहां बनाया गया सेक्सान में देख सकते हैं एक उस नक्षे में mmm इसा के बारे में दिया गया था सुर्य के प्रकास से हम टाइम कैसे पता करते हैं कितने डिगरी के अंगल बनता है तो कितना बशता है सबके बारें बताए गया आप लोग देख सकते हैं वो जो सामने आप सभी को दिखाई दे रहा है वो दिन का घड़ी है दिन और रात दोनों की घड़ी बनाई गई है तो दिन का घड़ी है चलिए रात का घड़ी आप सभी को दिखाते हैं और यह बनाई गई है रात की घड़ी जो चंद्रमा निकलता है उससे पता लगाते हैं चांद निकलता है उससे अभी बन कर दिया गया है अंदर जाना मना है देख सकते हैं आप लोग यहां पर सिकर लगा हुआ है तो यह जो आप लोग गोलाकार भाग देख रहे हैं यह डेट बताता है कि आज कितना डेट है इसे आप लोग पुराने जवाने का कलेंडर भी बोल हो और इसी से हम डेट का पता लागाते थे इसमें अंदर जाने के लिए इसिंडीड बना गया लेकिन अभी बंद किया गया यहाँ पे एक और कैलेंडर देख सकते हैं यह सभी पुराने जवाने के कैलेंडर है जो टेट को बताते हैं और खगोली ये पिंड जो खगोली ये पिंड होते हैं सेलेस्टियल बड़ी उसकी दीन दसा को भी बताते हैं इसमें बहुत सारी यंत्रों को दिखाए गया है ऐसे देखने पर जंतर मंतर हमें भूल भूलेया की तरह दिखता है लेकिन इसे समझने के बाद हमें पता चलता है कि यह खगोल सास्त्रियों ने घड़ी और कैलेंडर को इसमें बनाये गया है टाइम देखने के लिए घड़ी और दीन और दसा देखने के लिए कैलेंडर को बनाए गया है तो जंतर मंतर के आसपास का जो गार्डेन है उसे बहुत ही प्यारा बनाए गया है बहुत ही अच्छे पौधों को लगाए गया आप लोग देख सकते हैं अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने भाई को सब्सक्राइब करें जय हिंद